गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। तो उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ मैं, और थोड़ा सा मेरा भी पंद्रह साल का जो एक्सपीरियंस है उसको आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। अभी at present I am working as a guest faculty in different colleges. MBA पढ़ा रहा हूँ और पंद्रह साल से पढ़ा रहा हूँ, तो बहुत कुछ देख लिया मैंने। मेन प्रॉब्लम प्लेसमेंट को लेके बच्चों को आती है। कॉलेज एडमिशन ले लेता है, दो साल में MBA भी कंप्लीट हो जाता है, बट फाइनली जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है बच्चों को वो आता है प्लेसमेंट को लेके। उसी के ऊपर मेरा फोकस है और वही चीज मेरे को डिस्कस करनी है। उससे पहले थोड़ा सा मेरा प्रोफाइल दिखा देता हूं मैं आप लोग को, तो <clears throat> आप लोग को ये चीजें क्लियर हो जाएगी कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा था आपको। देखिए, ये एक PDF है जो मैं आपको शेयर करने वाला हूँ। आप अगर MBA का प्लान कर रहे हो तो PDF बहुत काम आने वाली है आपके। इसमें आपको <clears throat> फ्री MBA के वीडियोस मिल जाएंगे, फ्री बुक्स मिल जाएंगी। तो सारी की सारी बुक्स, हर स्टेट का बुक मिलेगा आपको, आइदर सर राजस्थान, यूपी, एमपी, बिहार, सबका बुक्स मिलेगा। साथ के साथ आप लोग को MBA के वीडियोस मिल जाएंगे, अकाउंट्स के, फाइनेंस के, सारे सब्जेक्ट के वीडियोस हैं। यूट्यूब के लिंक है वो आपको मिल जाएंगे। उसके अलावा मैं हर साल IIM Ahemdabad जाता हूँ बच्चों को लेके एज अ टूर। MBA के स्टूडेंट्स जाते हैं, बहुत कुछ सीखते हैं वहाँ पे। उसके अलावा Goa, Birla city water park के टूर जाते रहते हैं। So this is a PDF, YouTube के लिंक है, सब क्लिकेबल है। IIM Ahemdabad हो गया, गोवा हो गया, ये बिरला सिटी वाटर पार्क हो गया आप लोग का। ये MBA के वीडियोस है। अगर मान लो कोई नॉन कॉमर्स स्टूडेंट है, अकाउंट्स पढ़ना चाहता है, उसमें बेसिक पढ़ना चाहता है, इसको क्लिक करेगा, यूट्यूब पे लेके जाएगा और यूट्यूब पे सारे के सारे अकाउंट्स के <clears throat> अकाउंट्स बेसिक वन टू थ्री फोर सारी क्लासेस खुल जाएंगी। प्लेलिस्ट है ये, तो यहाँ से ये कवर कर सकते हैं। मैथ्स, स्टैट्स ये सब मिल जाएगा, बुक्स मिल जाएंगी, सब मिल जाएगा। ऑन द अदर एंड इतने साल हो गए तो कुछ बुक्स भी मैंने लिख दिया। बेसिकली मैं पढ़ाता हूँ प्रॉपर तरीके से, तो एज अ राइटर भी मान के चलो मेरे को। तो फाइनेंशियल डेरिवेटिव का बुक 2011 में लिखा था। ऐसे आप लोग का इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट का बुक है 2020, आ, ये बुक लिखा था 2010 में। तो सात आठ साल से बुक्स भी लिख रहा हूँ मैं। ये क्यूटी का बुक है, कॉस्ट अकाउंटिंग का बुक है, <clears throat> ये सारी बुक्स आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगी। चलो ये सब तो ठीक है, बट अपना मेन ऑब्जेक्टिव था MBA, और MBA में प्लेसमेंट को लेकर मेन ऑब्जेक्टिव था। देखिए, those who are planning for CAT और वो आईएम्स का प्लान कर रहे हैं, उसके अलावा वो टॉप बी स्कूल्स का प्लान कर रहे हैं, तो बेटर है कि वो उस साइड में ही जाएं, इसको कंसंट्रेट नहीं करें। But those who are from middle class family, और कुछ ऐसे 80% स्टूडेंट्स होते हैं जो CAT का प्लानिंग तो करते हैं, सक्सेस नहीं होते, आईएम्स नहीं मिलता, टॉप बी स्कूल्स नहीं मिलते, तो ये वीडियो उनके लिए, मतलब मैं बार बार ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ, मिडिल क्लास फैमिली, दोज जिनका माइंड इतना वर्क नहीं कर रहा और आईएम्स तक नहीं पहुंच पाते, तो उनके लिए वीडियो बनाया ये। अब देखिए, नॉर्मली MBA कॉलेजेस का जो फीस स्ट्रक्चर है वो अराउंड टू लाख टू वन लाख फिफ्टी, मतलब one lakh fifty thousand to two lakh.
ये MBA कॉलेज का फ़ीस स्ट्रक्चर है। MBA के कॉलेजेस बोल रहा हूँ मैं, मैं पीजीडीएम नहीं बोल रहा हूँ। PGDM is nothing but the diploma, post graduate diploma in management. वो कॉलेज बोलेगा ये बेस्ट है, MBA मत करो आप, क्योंकि MBA में दो लाख रुपए लेंगे, तो वही पीजीडी में जाते जाते छह लाख रुपए ले लेंगे वो आपसे, पाँच छह लाख। क्यों? महँगा प्रोडक्ट बेचेंगे तो ज्यादा इनकम होगी। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? एडवांस कैरिकुलम ऐसा बोलेंगे, मतलब आपको <clears throat> किसी भी एंगल से ये कन्विंस करने की कोशिश करेंगे कि पीजीडी में is best as compare to MBA. वो क्यों कहते हैं ऐसा? महँगा प्रोडक्ट है, वो बेचेंगे तो उनका प्रॉफिट ज्यादा होगा। छोड़ो, तो आप लोग दिमाग मत लगाना, कॉलेज कितना भी बोले डिग्री चाहिए, डिप्लोमा नहीं चाहिए, और डिग्री मिलेगा आपको MBA से। अब देखिए <clears throat> आजकल कुछ कॉलेज, सारे तो नहीं बोलूँगा, बट कुछ कॉलेज ने कुछ कॉन्सेप्ट फॉलो करना शुरू कर दिया। अगर आप फ्रेशर हैं, MBA कंप्लीट हो गया बट आपने कभी कॉर्पोरेट वर्ल्ड नहीं देखा, कभी आपने कोई जॉब नहीं किया, कभी आपने कोई इंटर्नशिप नहीं किया, तो ये मान के चलो at the time of job एक फ्रेशर्स को एक कंपनी नहीं रखती है, और रखेगा भी ना तो एवरेज प्लेसमेंट होगा उसका ten thousand, twelve thousand per month. अरे इतना प्लेसमेंट तो बीकॉम पे मिल जाता है, इतना प्लेसमेंट तो बीबीए पे मिल जाता है, तो फिर मतलब क्या निकला MBA करने का? इसीलिए कुछ कॉलेज ने कॉन्सेप्ट को फॉलो किया है, और वो कॉन्सेप्ट क्या है इसको ध्यान से देखना। आपका 100% प्लेसमेंट होगा। <clears throat> कुछ बच्चे बोलते हैं क्या आप गारंटी है कि 100% प्लेसमेंट हो? कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, अगर वो कॉन्सेप्ट आपको समझ आया तो आपको खुद को ही समझ में आ जाएगा मेरा प्लेसमेंट ऑलरेडी हो चुका है। जैसे ही आपका कॉलेज में एडमिशन होगा, वन मंथ तक आपके ऊपर बहुत सीरियसली वर्क किया जाएगा, आपका पर्सनैलिटी डेवलपमेंट पे काम किया जाएगा, इंग्लिश कम्युनिकेशन पे आपका काम किया जाएगा, एडवांस एक्सेल आपको सिखाया जाएगा, डिजिटल मार्केटिंग आपको सिखाया जाएगा। एक महीने तक वो आपको छोड़ते नहीं है, आठ आठ दस दस घंटे बारह बारह घंटे बैठा के रखेंगे आप, और आपका जो वे ऑफ टॉकिंग है उसको चेंज कर देंगे, आपका ड्रेसिंग सेंस चेंज कर देंगे, कहीं ना कहीं आपको इस तरीके से वो बना देंगे कि now you are ready for a corporate world. आप एक कंपनी में जाके जॉब करने के लिए तैयार हैं। अब वो क्या करेंगे, क्लासेस का टाइमिंग रखेंगे सुबह morning seven to ten, seven to ten तो उनका क्लास होगा, क्लास तो लेना ही पड़ेगा, और इलेवन ओ क्लॉक आप ऑफिस जाएँगे, और इलेवन से लेके सिक्स पी एम तक आप ऑफिस में रहेंगे। इट मींस आपका प्लेसमेंट ऑन द स्पॉट हो चुका है। जिस दिन आपने MBA में एडमिशन लिया था ना, सेम डे मान लो विद इन वन मंथ वो आपका, पता है स्टूडेंट्स कहते हैं सर एक महीने की क्या जरूरत है, आज ही हमको प्लेसमेंट। अरे भाई आप फ्रेशर हो, आपको प्रिपेयर तो करें उसके लिए। जब आप प्रिपेयर हो जाओगे कॉर्पोरेट वर्ल्ड के लिए तभी तो आपको भेजेंगे। तो अब पैकेज क्या होगा? अब देखिए यहाँ कोई पैकेज नहीं होता, ये मान के चलो इट्स अ इंटर्नशिप, यहाँ पे आप सीख रहे हैं, आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? ये मान के चलो एट थाउजेंड से टेन थाउजेंड के बीच में मान लो ये आप लोग को मिलेगा।
ऑन एन एवरेज अगर दस हजार रुपए भी मिलते हैं आपको और दो साल में आपने ट्वेंटी मंथ्स जॉब किया या इंटर्नशिप किया, तो ट्वेंटी इंटू टेन थाउजेंड भी अगर मैं करता हूं ना तो टोटल बनता है दो लाख। तो करीब करीब आपका पूरा MBA का फीस आप खुद निकालेंगे, आपको पेरेंट्स से लेने की जरूरत नहीं है। कॉलेज से बात कर लो, इंटर्नशिप आप लगवा रहे हो, जितना पैसा मेरे पास आता जाएगा मैं आपको भरता जाऊंगा और ये डेढ़ लाख रुपए मैं आपके पूरे कर दूंगा। आप कुछ समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? तो अब एक बात बताएं, अगर आपने दो साल, मैं छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, you are working in AU finance, आप एयू फाइनेंस के अंदर लास्ट टू ईयर से वर्क कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं मतलब इंटर्नशिप कर रहे हैं, आप टेन थाउजेंड पे स्टार्ट हुए थे तो दो साल के अंदर अंदर ऑलरेडी आप फिफ्टीन से ट्वेंटी थाउजेंड पे ऑलरेडी पहुंच चुके होंगे। अब जब ट्वेंटी थाउजेंड पे आप पहुंच गए हैं, MBA कंप्लीट डिग्री आपके हाथ में, अब पता है क्या होगा, आपके कैंपस में आईसीआईसीआई बैंक आती है। अगर आपके कैंपस में आईसीआईसीआई बैंक आती है तो जो आपके फ्रेंड्स है ब्लैंक बैठेंगे, उनको पता ही नहीं क्या है, क्या है बैंकिंग सेक्टर, बट आपको तो बहुत जबरदस्त नॉलेज है। तो अगर आपको ये नॉलेज है तो ये मान के चलो आप यही बोलेंगे मैंने एयू फाइनेंस में ये किया वो किया, दो साल काम किया आपने, वो एक्सपीरियंस आप सामने वाले के साथ क्या करेंगे, शेयर करेंगे। वो बोलेगा ठीक है कितना मिल रहा था, ट्वेंटी, बोले ठीक है आ जाओ, ट्थर्टी थाउजेंड में आ जाओ। You got the point? This is the concept जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर आप स्टार्टिंग से जॉब कर रहे हैं, इंटर्नशिप कर रहे हैं, तो आपको प्लेसमेंट में प्रॉब्लम नहीं आती और पैकेज बहुत अच्छा मिल जाता है। अब ये बातें मैं कर रहा हूं, मिनिमम पैकेज बोल रहा हूं मैं थ्री पॉइंट फाइव, बच्चे का कैलिबर है वो चार लाख भी लेके जाता है, पांच लाख भी लेके जाता है। उसके अलावा ये तो एक कॉन्सेप्ट हो गया जो नॉर्मल कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूं। कुछ कॉलेजेस इसके अंदर एक कॉन्सेप्ट लेके आए जिसको बोलते हैं MBA, और साथ में लगा दिया प्लस। अब बच्चे कहते हैं what is this MBA plus? MBA plus में फीस स्ट्रक्चर को थोड़ा सा बढ़ाया, ज्यादा नहीं, फिफ्टी थाउजेंड इंक्रीज किया, उस फीस स्ट्रक्चर को कर दिया दो लाख। अब इसमें क्या होने वाला है, यहां पर आप ये मान के चले, मैं सारा का सारा जो कॉन्सेप्ट बता रहा हूं ऑपरेशंस का बता रहा हूं। आप लोग का जो MBA का करिकुलम है वो तो पूरा होगा, उसके अलावा टू हंड्रेड आवर्स का प्रॉपर एक कोर्स है। ये मान के चलो जो फिफ्टी थाउजेंड प्लस आप पे कर रहे हो वो इसी कोर्स का पे कर रहे हो। यहां पर आप लोग को पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट बैंकर बनाया जाएगा। Those who are planning for finance, अगर MBA में फाइनेंस ले रहे हो आप तो उनके लिए सबसे बढ़िया प्रोग्राम है, अगर वो करना चाहें तो। बाकी तो ये आपका MBA भी कंप्लीट हो गया और ये आपका जॉब भी लग गया, सब कुछ ठीक है। बट अगर आपको चाहिए कि मेरे को स्टेबिलिटी चाहिए, बहुत कंफर्टेबल जॉब चाहिए, मेरे को ऑपरेशंस का जॉब चाहिए, सेल्स का जॉब नहीं चाहिए, आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं, तो यहाँ पे चलते हैं। ये पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट बैंकिंग का कॉन्सेप्ट है। इसके अंदर जो कैरिकुलम है टू हंड्रेड आवर्स का कैरिकुलम है, इसका लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री ऐसा मिलेगा आपको। एक बार लेवल वन में देखते हैं, देखो क्या क्या टॉपिक्स है। Introduction of investment banking and financial system, introduction to cash equity, introduction to fixed income securities, introduction to foreign exchange market, derivative market, derivative swap, introduction to money market, soft skill training. तो यहां पे क्या होने वाले हैं, यहां पे आपके थ्री लेवल्स है। लेवल वन then level two और फिर आपको मिलेगा लेवल थ्री। अब ये तीनों लेवल क्या बताते हैं, ये आपको पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट बैंकर में कन्वर्ट कर देंगे। और करीब करीब the companies which are linked with financial companies, जो फाइनेंस से रिलेट करती हैं, जो कंपनीज में फाइनेंस का वर्क होता है, उन कंपनीज में प्लेसमेंट होता है। और इनका जो प्लेसमेंट स्टार्ट होता है वो होता है फाइव लाख से। मिनिमम प्लेसमेंट इनका फोर पॉइंट फाइव से लेके और आगे तक पांच लाख मान के चलो, एवरेज पांच लाख से इनका प्लेसमेंट दस लाख तक जाता है। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? अब मैं थोड़ा सा दिखा देता हूं, ये सारी की सारी जो कंपनीज हैं इनके अंदर ये लोग प्लेस करते हैं। कॉलेज का ही एक पार्ट मान के चलो, जो कॉलेज ने प्राइवेट कंपनी से टाई अप कर रखा है, उसके अंदर आपका एसबीआई आ जाएगा, एचडीएफसी आ जाएगा, जेपी मॉर्गन आ जाएगा, एक्सिस बैंक है, Kotak Mahindra, Yes Bank, Citi Bank, देख रहे हैं। तो ये पता है क्या है, अगर आप ध्यान से देखो तो these are the companies which are related to financial sector. तो ये एक कोर्स मान के चलें या फिर एक कॉलेज का प्लेसमेंट पार्टनर का एक कॉन्सेप्ट है, तो इसको एडिशनल उन्होंने ऐड किया है। तो देखिए मैं आप लोग को प्लीज एक पर्सनल एडवाइस करता हूँ, आप कहीं से भी MBA करें, मैं नहीं कहता कि आप यहां से MBA करें वहां से MBA करें, कुछ चीजों को ध्यान रखना। सबसे पहली चीज, उस कॉलेज से बोलना मेरे को प्लेसमेंट आज चाहिए, मेरे जेब में पैसा नहीं है, मेरे को पैसा पेरेंट्स ने बोल दिया आप कमाओ और खुद भरो, तो सर मेरे को इंटर्नशिप या प्लेसमेंट दिलाओ, दस पंद्रह हजार मेरे को दिलवा दो जिससे कि मेरी गाड़ी चलती रहे, मतलब मेरी पॉकेट मनी मैं खुद निकालूंगा, मेरी फीस मैं खुद भरूंगा, पहली कंडीशन। दूसरा, फीस स्ट्रक्चर दो लाख से ऊपर नहीं जाना चाहिए, वैसे तो डेढ़ लाख के अंदर अंदर हो जाएगा आपका, पर ये एडिशनल अगर कोर्स आप करते हो तो दो लाख से ऊपर। अगर कोई कॉलेज आपसे टू लाख से ऊपर चार्ज कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपसे वेस्ट ऑफ मनी ले रहा है, मतलब जो एक्स्ट्रा पैसा आप दे रहे हो वेस्ट है, कोई मतलब नहीं है। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, ये चीजें तो ध्यान रखना भैया। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि आप कॉलेज से पहले ही ये क्लियर कर ले कि मेरे को प्लेसमेंट चाहिए और प्लेसमेंट मेरे को ऑन द स्पॉट चाहिए। आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? ऐसा नहीं है कि आप वेट कर रहे हो प्लेसमेंट होगा, अरे कौन गारंटी लेता है, दो साल पूरे हो जाएंगे और प्लेसमेंट नहीं हुआ तो क्या करेंगे आप। तो ये छोटी छोटी चीजें इनको ध्यान रखना। और MBA के लिए आप कहीं से भी प्लान करो, बट ये कॉन्सेप्ट को आप फॉलो करना, जो कॉलेज फॉलो कर रहे हैं उसमें फॉलो कर लो। और ये मेरा नंबर है double seven three double seven triple three six zero. किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट हो related to MBA, MBA join करने के बाद डाउट आएगा सब्जेक्ट वाइज मैं बैठा हूं, MBA में एडमिशन लेने के टाइम डाउट आएगा, आप मेरे को कॉल करो, मैं आपको बहुत कंफर्टेबल और विद विद गारंटी। अब गारंटी मैं क्यों दे रहा हूं? अरे भाई अगर आप लोग को कोई सब्जेक्ट में डाउट आता है मेरे पास आओगे आप पढ़ने, तो दो साल तो आप मेरे पास ही रहोगे और वन मंथ के अंदर आपका प्लेसमेंट होना है। आप कॉलेज को क्लियर बोल दो सर मेरे पास तो दस हजार रुपए है बस, ये एडमिशन फीस ले लो, बात खत्म। अब आप मेरा इंटर्नशिप लगाओ और पैसे लेते जाओ। अगर इंटर्नशिप नहीं लगेगा, कॉलेज को पैसा नहीं देना आपको, तो कहीं ना कहीं अपन वैसे ही सेफ जोन में, दो साल कौन वेट करेगा, आज ही देख लेंगे ना, जो होना है वो आज ही होगा। तो वन मंथ में आपके सामने पूरी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। तो थोड़ा सा देख लो, अभी तो टाइम है, MBA के एडमिशंस चल रहे हैं, तो those are planning for MBA, मेरा नंबर है आपके पास में, आप कॉल करो, व्हाट्सअप करो, मैं आपको पूरा और डिटेल में बताऊंगा कि इसमें कहाँ कहाँ कौन कौन से लूप होल्स है, वो भी अपन डिस्कस कर लेंगे। Okay, best of luck.